हाय फ्रेंड्स, तो आज हम स्टार्ट करेंगे इंग्लिश का सेक्शन। तो इंग्लिश के सिलेबस को हम किस तरह कवर करें इसका मैं डिटेल वीडियो बना रहा हूँ। प्लीज़ इसको अंत तक देखना ताकि आपको आइडिया लग सके कि आप इंग्लिश के सेक्शन को किस तरह कवर कर सकते हैं। मैं सबसे पहले लेक्चर स्टार्ट करने से पहले आपसे दो सवाल पूछूंगा ताकि मुझे आइडिया लग जाए कि आपका इंग्लिश का लेवल कितना है और मुझे किस अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर कराना है। तो पहला सवाल आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो यहाँ पे नाइन्टी सिक्स्थ जो क्वेश्चन है ये आप देख सकते हैं। As the minister was very intelligent and hard working, the king appointed him as his chief adviser. तो यहाँ आपको बताना है कि किस सेक्शन में, ये नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन के किस सेक्शन में part A, B, C, D और ई, किस सेक्शन में एरर है। अगर एरर नहीं है तो आपको ई मार्क करना है। तो प्लीज़ आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिए और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर लिखिए ताकि मुझे ये पता चल जाए कि आपकी इंग्लिश किस लेवल की है और मैं उस अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर कराऊंगा। ठीक है, तो 96 क्वेश्चन का आंसर प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। चलिए अब मैं आपको दूसरा प्रश्न देता हूँ एक, जो बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है वो भी। ये क्वेश्चन मैं IBPS 2015 क्लर्क के मेंस एग्जामिनेशन के क्वेश्चन पेपर से करा रहा हूँ और इसी तरह के क्वेश्चन 2018 में पूछे गए थे पिछली बार जो RVUNL की एग्ज़ाम हुई थी उसमें, इसलिए ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप इस टाइप के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं तो बहुत ज़्यादा चांस है कि आप जो आसानी से इस एग्ज़ाम को क्रैक कर लेंगे। इंग्लिश का सेक्शन तो आप बहुत आसानी से पार कर लेंगे। अब मैं आपको क्वेश्चन नंबर 103 पे लेके चलता हूँ। ठीक है, यहाँ पे आप देखेंगे कि यहाँ पे क्या है question, the magazine that we subscribe, मैं हाईलाइट भी कर देता हूँ इसको। ठीक है, the magazine that we subscribe to is published monthly. Alright, तो यहाँ पे आपको बताना है कि सही आंसर क्या होगा इसमें। यहाँ पे या तो ये जो बोल्ड सेंटेंस है, बोल्ड जो आपको वर्ड्स दिख रहे हैं, ठीक है, that we subscribe वाला, तो दैट वी सब्सक्राइब वाला जो पार्ट है इसकी जगह इनमें से कौन सा सेंटेंस हम यूज़ कर सकते हैं, कौन सा स्ट्रक्चर हम काम में ले सकते हैं इन पांचों में से, सॉरी इन चारों में से। और अगर ये सही है तो आपको ई उत्तर देना है। ठीक है, तो अब हम स्टार्ट, तो आप इसको चेक कर लीजिए और कमेंट सेक्शन में इसका आंसर दे दीजिए। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं। अब आप इस, इनका आंसर दे चुके होंगे मैं उम्मीद कर रहा हूँ। चलिए अब हम अपना लेक्चर शुरू से स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले मैं आता हूँ, सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या होती है, पैसेज। पैसेज हमेशा पूछते हैं। जो IBPS का जो पैटर्न है पूछने का इंग्लिश सेक्शन को, तो वो ये रहा है कि पैसेज, सिनोनिम, एंटोनिम और एरर करेक्शन, ये तो हमेशा ही आते हैं उनके उनके किसी भी पेपर, IBPS जितने भी एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, बहुत सारे पेपर कंडक्ट कराती है, बैंकिंग के अलावा आपके राजस्थान वाले एग्ज़ाम्स कराती है और भी अदर स्टेट के एग्ज़ाम्स भी करवाती है। तो उन सब का आप अगर स्ट्रक्चर उठाओगे ना, तो उसमें एक चीज़ आपको कॉमन मिलेगी। वो कॉमन क्या चीज़ होगी, एक तो वो पैसेज देते हैं, एक वो एंटोनिम सिनोनिम पूछते हैं, उसी पैसेज के अंदर से भी पूछ सकते हैं या फिर अलग से भी दे सकते हैं, दोनों तरीके के। मतलब एक तो पैसेज के अंदर से आपको कोई वर्ड पूछ ले या फिर नॉर्मली आपको सिंपल अलग से भी दे सकते हैं कि इसका एंटोनिम या सिनोनिम बताओ। तो मैं सबसे पहले बता देता हूँ जो पेपर जो पेपर आता है उसकी लैंग्वेज किस तरह की आती है और किस तरह के प्रश्न पूछे जाते हैं। देखो सबसे पहले हम यहाँ पे आ जाते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज उठा रहा हूँ मैं, ये पेपर मैं आपको बता देता हूँ, आप इसको सर्च भी कर सकते हैं इंटरनेट से। ये, ये पेपर का नाम है bank clerical cadre man mains exam है, bank clerical cadre main examination 2015। तो इस पेपर को मैंने लिया है समझाने के लिए, क्योंकि इस जैसा इस पेपर का पैटर्न था ना, मैंने बहुत से पेपर देखे, इसका पैटर्न मुझे सबसे ज़्यादा सिमिलर लगा, इसलिए मैंने इसी पेपर को पिक किया है। तो आप इस पेपर को इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो मैं अपने telegram channel पे स्क्रीनशॉट्स डाल दूंगा, ठीक है, तो आप वहाँ से देख लेना इंग्लिश का सेक्शन। तो अब हम स्टार्ट करते हैं पैसेज से। देखिए पैसेज में क्या पूछ रहा है। पैसेज में देखो सबसे पहले आप पढ़ लो डायरेक्शन क्या है। Read the following passage carefully and answer the questions given below it. Certain words, phrases are in italics to help you locating them while answering some of the questions. तो आपको कुछ चीज़ें, जैसे इटैलिक का मतलब देख लो यहाँ पे, इटैलिक मतलब जो टिल्ट हो रखे हैं, टेढ़े हो रखे हैं ना कुछ शब्द, जैसे ये रिचर है, तो रिचर शब्द आपको दिख रहा है, ये थोड़ा टेढ़ा हो रखा है, इसको इनको इटैलिक वर्ड्स बोलते हैं। तो इनको आपको ध्यान रखना है क्योंकि इन इनसे संबंधित आपको प्रश्न पूछ सकते हैं, ठीक है। तो इनका आपको विशेष ध्यान रखना है इन शब्दों का, कहने का मतलब ये है यहाँ पे। तो अब हम देखते हैं यहाँ पे पैसेज स्टार्ट हो रहा है यहाँ से। तो पैसेज सॉल्व करने की सबसे अच्छी तकनीक मैं बताता हूँ आपको, पैसेज मत पढ़ो, ठीक है। सबसे पहले आप सीधा क्वेश्चंस पे आओ, मैं उसका अभी रीज़न बताऊंगा क्यों। पैसेज पढ़ने में बहुत समय बर्बाद होता है, कई बार सीधे प्रश्न पूछ लेते हैं जिनका आप अपनी कॉमन सेंस से उत्तर दे सकते हैं। मैं आपको अभी करके दिखाऊंगा ये पूरा पैसेज बिना इसको पढ़े। मैंने अभी तक इस पैसेज को नहीं पढ़ा है, मैं आपके सामने इस पैसेज को स्टार्ट कर रहा हूँ और मैं भी आपके सामने इन इस पैसेज के सारे आंसर करके दिखाऊंगा। तो हम स्टार्ट करते हैं 81 प्रश्न नंबर 81 से, ठीक है। अब यहाँ पे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे बोल रहा है proper proper investment in people results in which of the following. तो अगर आप लोगों में इन्वेस्ट करेंगे, लोगों की ज़रूरतों पे ध्यान देंगे, उनको पैसा देंगे, उनको तरक्की के लिए साधन प्रोवाइड कराएंगे, तो उससे क्या, कौन सी चीज़ है जो इम्प्रूव हो जाएगी, ठीक है।
कौन सा रिजल्ट अच्छा मिलेगा। तो देखो इसमें सभी ऑप्शन आपको सही से दिखेंगे। रिच कल्चरल लाइफ, पैसा होगा तो आपकी ज़िंदगी बहुत अच्छी होगी, कल्चरल लाइफ होगी, कोई दिक्कत नहीं है, सही बात है। ओपननेस एंड कंपटीशन, पैसा होगा तो ऑब्वियसली ओपननेस और कंपटीशन तो आएगा ही आएगा। देखो नॉलेज आपकी बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी, आपके पास अच्छा पैसा होगा, अच्छी एजुकेशन आपको मिलेगी। स्पीडी इंडस्ट्रियलाइजेशन, भाई पैसा होगा तो इंडस्ट्री ज़्यादा बढ़ेगी, बिल्कुल सही है। लेकिन अगर आप देखो ना तो सी उत्तर ऐसा है जो इन सारे ऑप्शंस को अपने अंदर समेटे हुए है। तो अगर आप इस सी को देखो ना तो सबसे सही उत्तर इसमें सी है। यहाँ पे ए भी सही है, बी भी सही है, डी भी सही है, ई भी सही है, लेकिन हमें इनमें से सबसे सही उत्तर निकालना है। तो अगर आप सबसे सही उत्तर की तरफ जाओगे ना तो इसमें सबसे सही उत्तर आएगा सी। तो इस तरह पैसेज को सॉल्व कर सकते हो। पैसेज को पढ़ना जरूरी नहीं है, आपका बहुत समय बच सकता है अगर आप इस तकनीक से करोगे। मैं कभी भी पैसेज नहीं पढ़ता। अगर बहुत ही कोई टफ पैसेज आ गया या कोई क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आ रहा तो मैं उस लाइन को जाके पढ़ लेता हूँ, पूरा पैसेज पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप पूरा पैसेज पढ़ोगे तो आपका बहुत सारा समय बर्बाद होगा। इस तकनीक से आप फटाफट सारा पैसेज सॉल्व कर सकते हैं। तो मैंने आपको एक का ये 81 का आंसर दिखा दिया, इसका आंसर है 81 का सी। तो यहाँ पे आपको सी ऑप्शन पे टिक कर देना है, ठीक है। अब हम आते हैं हमारे एटी सेकेंड क्वेश्चन पे। देखो 82 क्या बोल रहा है, Which of the following was not considered in pre 1960 views on economic development. देखो अब इस क्वेश्चन के लिए आपको पैसेज देखना पड़ सकता है, क्योंकि इसने बोल रहा है कि pre 1960 views economic development से रिलेटेड है नहीं, जो, जो भी व्यूज़ थे वो कौन से थे। तो अगर आपको देखो, वैसे अगर आप इसमें ऑप्शंस पढ़ेंगे ना तो आपको सीधा सीधा पता चल जाएगा इसकी लैंग्वेज से ही। देखो पहला ऑप्शन क्या दे रखा है, development of indigenous technology to reduce import, ठीक है। अब हम आते हैं दूसरे ऑप्शन पे, ये तो हो गया ए ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन क्या बोल रहा है, सेटिंग अप न्यू इंडस्ट्रीज, यहाँ आपको दिख रहा है बी ऑप्शन है सेटिंग अप न्यू इंडस्ट्रीज। इसके बाद क्या आ रहा है, use of easily available local resources, और चौथा है direct and indirect taxes on agriculture, और पांचवें जियोग्राफिक फैक्टर्स, ठीक है। तो अब वो बोल रहा है कि भाई 1960 के बाद ऐसे आप बताओ जो 1960 से पहले विद्यमान नहीं थे, बाद में आए। तो भाई जियोग्राफिक फैक्टर अगर आप देखोगे ना तो यार कहीं भी अगर डेवलपमेंट हो रहा है तो जियोग्राफिक फैक्टर तो उसका देखेंगे ही देखेंगे, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। डायरेक्ट और इनडायरेक्ट टैक्स ये बहुत पहले से चले आ रहे हैं, लोकल रिसोर्सेज बहुत पहले से चले आ रहे हैं, न्यू इंडस्ट्रीज़ का सेटअप बहुत पहले से हो रहा है, तो इसका सीधा सीधा आंसर ए हो जाएगा। अगर आपको इस तरह समझ में नहीं आ रहा तो आप डायरेक्टली जाके पैसेज में पढ़ सकते हैं, सेम ही उत्तर आपको, आप वहाँ से समझ जाओगे। लेकिन अगर आप थोड़ा सा भी अगर आप कॉमन सेंस यूज़ करोगे ना तो आप देखोगे कि आंसर निकालना बहुत ईजी है, कोई ज़्यादा टफ बात नहीं है। तो हम अब स्टार्ट करते हैं एटी थर्ड क्वेश्चन। तो पहले आप एटी थर्ड क्वेश्चन देख लीजिए क्या है। According to passage pre Prejudiced taxes on agriculture in the past have ultimately resulted in. अब आपको अगर है ना इंग्लिश की वोकेबलरी थोड़ी सी अच्छी आती है ना, तो इस क्वेश्चन में आपको पैसेज पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको ये देखना है, देखो क्वेश्चन कैसे सॉल्व करते हैं, या तो प्रश्न का आंसर होगा पॉजिटिव या प्रश्न का आंसर होगा नेगेटिव। प्रश्न के दो ही आंसर हो सकते हैं, या तो पॉजिटिव टोन में आंसर जाएगा, नेगेटिव में। अब इसका टोन देखो, इस क्वेश्चन की टोन क्या है, तो अगर आप इसकी टोन देखोगे ना तो यहाँ पे साफ साफ दिख रहा है भाई ये प्रश्न नेगेटिव टोन का है। इस प्रश्न की टोन है नेगेटिव। देखो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू पैसेज प्रीजुडाइज्ड, ये शब्द ही नकारात्मक है। इस शब्द का मतलब, इसका अगर आप मतलब देखोगे तो प्रीजुडाइज्ड होता है जिसमें आप क्या करते हो, पक्षपात करते हो। प्रीजुडाइज्ड मतलब पक्षपातपूर्ण, इसका मतलब होता है पक्षपातपूर्ण। तो अगर ये पक्षपात से रिलेटेड है, पक्षपात से रिलेटेड है ये वर्ड, तो इसका मतलब इसका जो उत्तर होगा, अभी पूछ रहा है अगर पक्षपात करोगे तो उसका रिजल्ट क्या आएगा, तो भाई रिजल्ट अच्छा तो नहीं आएगा। अगर आप किसी चीज़ में पक्षपात करोगे तो क्या उसका रिजल्ट अच्छा आ सकता है? नहीं आ सकता। तो अगर आप देखो सेंटेंस, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर नेगेटिव होगा। बस आपको इस तरह देखना है। प्रॉपर इकोनॉमिक ग्रोथ होगी क्या? कभी हो ही नहीं सकती। पक्षपातपूर्ण एनवायरनमेंट में प्रॉपर इकोनॉमिक ग्रोथ हो ही नहीं सकती। मोर एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन, या प्रोडक्शन कैसे बढ़ेगा यार अगर आपका कंपटीशन ही सही नहीं है, अगर आप एक के साथ न्याय, एक के साथ अन्याय कर रहे हो, एक के साथ एक को ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा रहे हो, तो प्रॉपर कंपटीशन नहीं हो सकता, तो प्रोडक्शन इंक्रीज नहीं हो सकता कभी भी। इंक्रीजिंग कंपटीशन अमंग फार्मर्स कभी हो ही नहीं सकता भाई, एक को तो आपने बहुत कुछ दे दिया, एक को बिल्कुल नहीं दिया, तो कंपटीशन कहाँ से बढ़ेगा। अरेस्टिंग ग्रोथ, तो भाई ग्रोथ रुक जाती है। अरेस्टिंग ग्रोथ मतलब ग्रोथ का रुकना। तो ऑब्वियसली अगर आप <laughs> टैक्स बहुत गलत तरीके से लगाओगे, किसानों पे बहुत ज़्यादा टैक्स लगा दोगे, तो ग्रोथ तो रुकना ही है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, डी। तो यहाँ पे सही आंसर होगा डी। ठीक है, तो एटी थर्ड का उत्तर हो जाएगा डी ऑप्शन। अब हम आते हैं एटी फोर्थ पे। In the context of the passage what is the meaning of the sentence progress has not moved along a straight line from the darkness to light. अब देखो इसको पैसेज पढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, आप इस सेंटेंस को देखो, यहाँ पे जो उत्तर लिखे हुए हैं उनको देखो। Development need a sudden push. भाई डेवलपमेंट कभी सडन पुश से हो सकता है क्या? आप एक साल में सब कुछ बना सकते हो क्या? हो ही नहीं सकता ऐसा, ये कभी हो ही नहीं सकता कि आप एक साल में सब कुछ कर दो या दो साल में सब कुछ कर दो। डेवलपमेंट एक ग्रेजुअल प्रोसेस है, सडन नहीं है। तो सडन शब्द जहाँ भी आ रहे हैं ना वो तो वैसे ही गलत हो जाएगा, तो ये तो गलत हो गया। ये तो development does not take place gradually, it is a sudden process. मैंने बोला सडन तो हो ही नहीं सकता, तो ए और बी तो वैसे ही गलत हो गए। अब हम आते हैं हमारे थर्ड ऑप्शन पे, क्या है, electrification is a prerequisite for development. भाई ये कौन, किसने कह दिया कि अगर बिजली नहीं होगी तो डेवलपमेंट नहीं होगा? ये तो सब, ये कोई सही बात नहीं है। पहले के ज़माने में बिजली नहीं थी तो क्या डेवलपमेंट नहीं हुआ था? हुआ था। तो ये सेंटेंस सही नहीं है, पूरी तरह सही नहीं है। इलेक्ट्रिसिटी चाहिए लेकिन हर जगह नहीं चाहिए, कुछ कुछ जगह आप बिना इलेक्ट्रिसिटी भी काम चला सकते हैं, वहाँ अच्छा खासा डेवलपमेंट हो सकता है। Development is a process involving a lot of trial and error, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है भाई।
कि जब भी आप डेवलपमेंट करोगे तो कुछ कमियां होंगी तो आप उनको सुधारते रहोगे। ट्रायल एंड एरर मतलब बार बार गलतियां करना और उन्हें सुधारना, ट्रायल एंड एरर मेथड होता है ना। तो ऑब्वियसली अगर आप कहीं कुछ डेवलपमेंट करोगे तो पहली बार आप जब कुछ काम करते हो तो आपको पता नहीं होगा किस तरह करना है, तो कुछ कुछ गलतियां करोगे फिर उसको सुधारोगे, तो ये ग्रेजुअल प्रोसेस है, धीरे धीरे आप जो है परफेक्ट बनते जाओगे। शुरू में कोई परफेक्ट नहीं बन सकता। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो ये आपका चौथा ऑप्शन कंप्लीट। इसके बाद हम आते हैं हमारे एटी फिफ्थ प्रश्न पे। देखो ये क्या पूछ रहा है, which of the following statement is true in the context of the passage. भाई इस पैसेज के हिसाब से कौन सा कथन सत्य है? तो चलिए कथन पढ़ना शुरू करते हैं। एटी फिफ्थ का ए ऑप्शन क्या है, better quality of life means increasing per capita income. भाई बिल्कुल ऐसा नहीं है, अगर आपकी इनकम बहुत ज़्यादा है तो इसका मतलब क्या आपको क्वालिटी ऑफ लाइफ मिल गई? नहीं मिलती ना। नॉर्थ कोरिया में जो है पैसा कहीं अमीर लोग हैं तो क्या उनकी क्वालिटी ऑफ लाइफ है? चाइना में जो क्वालिटी ऑफ लाइफ है उनकी नहीं है, क्योंकि सरकार के अंदर दबे हुए हैं पूरी तरह। क्वालिटी ऑफ लाइफ ऐसे नहीं मिलती। क्वालिटी ऑफ लाइफ मिलती है जब आपकी ज़िंदगी के हर एस्पेक्ट में आपको एक अच्छी, मतलब एक बैलेंस्ड लाइफ मिले, आपको हर चीज़ आपको बैलेंस मिले, उसको बोलते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ। तो हम पहला ऑप्शन देखते हैं, better quality per capita income के होने से हो जाएगी, तो भाई ये गलत है। पर कैपिटा इनकम अच्छी होगी तो ऑब्वियसली आप थोड़ी अच्छा काम कर पा, अच्छी ज़रूरतें अपनी ज़्यादा ज़रूरतें पूरी कर पाओगे, लेकिन पूरी ज़रूरतें पैसों पर निर्भर नहीं करती। दूसरी चीज़ क्या है, दूसरी चीज़ आपकी है open markets and healthy competition are the only solution. भाई ओनली सॉल्यूशन, देखो कुछ कुछ शब्द आ जाए ना तो उन पर ध्यान देना, वो हमेशा गलत होते हैं, ज़्यादातर केसेस में गलत होंगे। ओनली केवल सॉल्यूशन यही है, तो केवल थोड़ी है, ये एक एकमात्र सॉल्यूशन नहीं है, ये वन ऑफ द सॉल्यूशन है। हाँ कुछ सॉल्यूशन है उसमें से एक ये हो सकता है, तो पूरी तरह ये कथन सही नहीं है, इसलिए हम इसको भी हटा देंगे अपनी लिस्ट से। पूरी तरह कथन सही नहीं है, तो ये रॉन्ग हो गया। अब क्या है, अब है C option, guarding individual freedom and economic development can go together. बिल्कुल सही बात है भाई, फ्रीडम के साथ आपकी इकोनॉमिक डेवलपमेंट हो सकता है, दोनों एक साथ चल सकते हैं, तो इसका आंसर ये हो जाएगा। अब देखो चौथा ऑप्शन भी देख लेते हैं हम। चौथा ऑप्शन क्या बोल रहा है, all the D option, all the problems about development are known and answer evolve. देखो ये सही स्टेटमेंट नहीं है कि सभी प्रॉब्लम्स के आपके पास उत्तर होंगे, नहीं ऐसा नहीं है। कुछ प्रॉब्लम्स आज भी ऐसी जिनका हम उत्तर फाइंड करने की कोशिश कर रहे हैं, हम इवॉल्व हो रहे हैं, पूरी तरह नहीं हुए अभी तक। पांचवा है poor countries can not afford to protect their environment. देखो इसमें ऑप्शन है ना, IBPS में पांच ऑप्शन आते हैं, आपको आइडिया होगा ना इस चीज़ का, तो पांच ऑप्शन आते हैं और आपको इसी तरह प्रैक्टिस करनी है कि पांच ऑप्शन लेके चलने हैं आपको, क्योंकि वहाँ पे क्या होता है, अगर आप पांच ऑप्शन की प्रैक्टिस करेंगे ना तो आपकी तुक्का लगाने की क्षमता भी बढ़ जाती है एक तरह से। आप जितना ज़्यादा पांच ऑप्शन वाले क्वेश्चन लेके चलेंगे उतना ही ज़्यादा आपकी प्रैक्टिस, तुक्का लगाने की प्रैक्टिस भी बढ़ जाती है, ठीक है। तो इस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखना है। तो यहाँ पे आपका सही उत्तर मैंने बता दिया, यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा सी। तो एटी फिफ्थ का आंसर हो जाएगा सी, ठीक है। यहाँ पे आपको उत्तर हो जाएगा सी ऑप्शन। अब हम आते हैं हमारे क्वेश्चन एटी सिक्स्थ पे। एटी सिक्स्थ क्या बोल रहे हैं, तो अब हम देखते हैं एटी सिक्स में क्या पूछ रहा है। इसमें पूछ रहा है कि यार नीचे दो स्टेटमेंट दे रखे हैं, तो आपको बताना है कि क्या ये दोनों स्टेटमेंट सही है, इनमें से एक सही है या दोनों ही गलत है, इस तरह के क्वेश्चन है। तो आप सबसे पहले पढ़ लेते हैं क्वेश्चन क्या बोल रहा है। क्वेश्चन में बोल रहा है development and increase in per capita income are synonymous. जैसा मैंने अभी अभी आपको बताया कि भाई पैसे बढ़ने का मतलब डेवलपमेंट नहीं होता, और भी बहुत सारे एस्पेक्ट होते हैं, सोशल एस्पेक्ट होते हैं, तो ये सब चीज़ें भी देखनी पड़ती हैं। तो पैसे का मतलब डेवलपमेंट पूरी तरह नहीं हो सकता, कुछ कुछ हद तक होता है लेकिन पूरी तरह नहीं होता। तो ए ऑप्शन तो गलत हो जाएगा हंड्रेड परसेंट। तो जहाँ जहाँ ए दिख रहा है ना वो तो आप हटा दो, तो जहाँ जहाँ आपको ए दिख रहा है वो तो गलत होगा ही होगा। तो देखते हैं हम ए कहाँ कहाँ है। तो देखो ओनली ए इज़ ट्रू, ये ए ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता क्योंकि ए तो गलत है। तो ए और सी तो हट गए क्योंकि ए और B both true, both true नहीं हो सकते क्योंकि ए गलत है और ए वाला ऑप्शन भी हट गया। अब हमें बी को चेक कर लेना चाहिए। तो बी में क्या पूछ रहा है, the much the much favoured strategies of pre 1960 era did not come out successfully over a period of time. तो अब अगर आप इसको देखोगे ना तो इस इसके लिए आपको थोड़ा सा पैसेज पढ़ना पड़ेगा और ये सेंटेंस जो है बिल्कुल सही है, ठीक है। अगर आप थोड़ा सा पैसेज पढ़ोगे इसमें आपको थोड़ा, मैं क्या बोल रहा हूँ वो अगर आपको कोई स्पेसिफिक चीज़ पूछने लग जाए ना पैसेज से तो आप उसको उसको देखने के लिए पैसेज पढ़ सकते हो। वो भी आपको है ना 1960 एक टेक्स्ट लिखा होगा उसके आसपास पढ़ लेना। तो इस तरह अगर आप करोगे ना आपको बहुत टाइम बचेगा, लिटरली आपको बहुत टाइम बचेगा। पूरा पैसेज पढ़ के जो करते हैं ना सॉल्व, उनका बहुत समय बर्बाद होता है और यहाँ समय की ही सबसे बड़ा खेल है, समय को ही आपको बचाना है। तो मैंने आपको ये ट्रिक्स सिखा दी और मैंने आपको ये छः क्वेश्चंस करा दिए जो आप पैसेज से कर सकते हैं, ठीक है। तो इसमें जो सही उत्तर होगा बी सही है, तो इसमें आपका सही उत्तर हो जाएगा बी ऑप्शन, जिसमें B is true and A is wrong. मतलब जो ए स्टेटमेंट है वो तो गलत है, मैंने आपको पहले बता दिया, और यहाँ पे बी है स्टेटमेंट वो सही है। तो चलिए अब हम आगे चलते हैं।
अब हम आगे चलते हैं एटी सेवन्थ पे, और यही तरीका होता है IBPS को पूछने का। वो आपको एक पैसेज देगी और पैसेज के बाद वो आपसे पूछेगी इसके अंदर एंटोनिम सिनोनिम बता दो। अब यहाँ पे एक पूछ रहा है, ये बोल्ड में जो दे रखा है ना भाई, उसका सिमिलर वर्ड बता दो। तो भाई आप खुद इसको ट्राई करके देखो और फिर मैं आपको आंसर भी बता देता हूँ। तो आप इसको पॉज कर सकते हो वीडियो को, ट्राई करो इसका उत्तर। तो बताओ राइटली का सही उत्तर क्या होगा? ट्रूली होगा, प्रॉपरली होगा, एक्यूरेटली होगा, डायरेक्टली होगा, स्ट्रेट होगा, क्या होगा? ठीक है, तो इसको देखो आप, तो इसमें जो सही आंसर आपका होगा वो होगा प्रॉपरली। इसका मतलब होता है उचित और प्रॉपरली का मतलब भी होता है उचित। ठीक है, तो हम आगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो हमारा eighty eighth question, eighty eighth question क्या बोल रहा है? फेयरली का सिनोनिम, फेयरली का पर्यायवाची शब्द बताओ। तो फेयरली का पर्यायवाची शब्द क्या होगा यहाँ पे आप बताइए। Accurately, reasonably, justi, justly, beautifully, beautifully and tolerably. तो what, what will be the synonym of this fairly word, बताइए इसका आंसर। तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ, इसका आंसर है ए, रीजनेबली। ठीक है, फेयरली का मतलब होता है उचित, रीजनेबली का मतलब भी होता है उचित। आपने पढ़ा होगा ना रीजनेबल प्राइस क्या है इसका, इसका उचित दाम बताओ, उचित दाम की दुकान, तो रीजनेबल प्राइस शॉप, तो उचित का मतलब होता है रीजनेबली और फेयरली का मतलब भी उचित ही होता है। अब हम आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे, ठीक है, नीचे चलते हैं नाइन्टी क्वेश्चन। अब देखो एटी नाइन, सॉरी एटी नाइन पे चलते हैं। 89 और 90 में आपको अपोजिट बताना है। मैं इसमें आपको एक और चीज़ बताऊंगा कि ऑपोजिट का मतलब ये नहीं होता जो आपने किसी वर्ड का ऑपोजिट देख रखा है। यहाँ पे ऑपोजिट आपको बताना है जो पैराग्राफ के अंदर लाइन है उसका। तो मैं आपको एक जो पहला प्रश्न है सबसे पहले एटी नाइन्थ वाला कराता हूँ। तो एटी नाइन्थ पे क्या दे रखा है भाई, रिटार्डिंग का मतलब क्या होता है? तो रिटार्डिंग का मतलब होता है यार जो धीमे धीमे हो रहा हो, जो काम बहुत धीमे हो रहा हो ना, धीमे चलने वाला काम, ठीक है, तो जो काम धीमे चल रहा हो उसको बोलता है रिटार्डिंग वर्क। तो यहाँ पे इसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा, एनहेंसिंग, तेज़ी से करना, ठीक है, तो एनहेंसिंग इसका उत्तर हो जाएगा। अब हम चलते हैं, अब हम चलते हैं नीचे। स्टूड का मतलब देखो यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें सबसे ज़्यादा बच्चे फंसेंगे, ठीक है। इसमें देखो क्या स्टूड का मतलब क्या होता है, तो स्टूड मतलब खड़ा रहना। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा उत्तर क्या लगाएंगे लोग, सी ऑप्शन, मतलब बैठ जाना। स्टूड यानी खड़ा होना, सेट यानी बैठना। तो ये दिख रहा है आपको सही नहीं, ये उत्तर गलत है। इसमें बोल रखा है भाई पैसेज में से आपको ये वर्ड पढ़ना है और पैसेज में जो इसका मतलब है वो बताओ। आपको पता है ना किसी भी वर्ड के डिफरेंट मतलब हो सकते हैं, डिफरेंट डिफरेंट मतलब हो सकते हैं। किसी वर्ड का एक मतलब ये हो सकता है, फिर दूसरा मतलब कहीं और, तीसरा मतलब। आपने देखा होगा ना पर्यायवाची एक ही शब्द के अलग अलग पर्यायवाची होते हैं और वो अलग अलग जगह काम आते हैं।
तो इसलिए उसी तरीके से आप देख सकते हैं। तो जहाँ पे स्टूड है ना, इसका मतलब सेट नहीं है। अगर आप पैराग्राफ पढ़ोगे तो वहाँ पे आप देखोगे स्टूड का मतलब निकलेगा ना, वो फेल्ड निकलेगा। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर फेल्ड आएगा। आपको पैराग्राफ पढ़ लेना, आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया हो तो मैं आपको पैराग्राफ दिखा देता हूँ, आप वहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लो तो आपके आपको दिक्कत ना हो, ठीक है। तो आप एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको इशू ना हो। ये इसका पहला सेक्शन है, ठीक है, इसका पहला सेक्शन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, ठीक है। अब मैं आगे बता देता हूँ, पूरा पैराग्राफ का आप स्क्रीनशॉट ले लो यहाँ से। ये मैंने जूम कर दिया है, ये मैंने जूम कर दिया, ठीक है। इस सेकंड पार्ट है एजेंसीज तक, एक्यूमुलेशन से एजेंसी तक कर लो, एक स्क्रीनशॉट ले लो इसका। और ये थर्ड पार्ट मैं दिखा देता हूँ आपको। ये देखो यहाँ पे these view have not stood, पहली लाइन पढ़ो आप, these view have not stood the test of time. तो stood the test of time मतलब इन्होंने समय, समय ने जब इनका टेस्ट लिया तो उनको फेल नहीं हुए ये चीज़ें, ठीक है। These view have not stood, not failed the test of time. जब समय आने पर इनकी परीक्षा हुई तो ये फेल नहीं हुए। वो किसी पॉलिसी की बात कर रहे हैं, जो डेवलपमेंट हुआ है पॉलिसी 1960 के बाद, उसकी बात कर रहे हैं। तो इस हिसाब से आपको पढ़ना है कि जो पैसेज है ना, उसमें जो इटैलिक वर्ड है, टेढ़े वर्ड्स दे रखे हैं ना, उसका मतलब क्या है, इस टेक्स्ट, इस पैसेज के हिसाब से क्या मतलब है, वो आपको देख के चलना है, ठीक है। आपने यहाँ तक स्क्रीनशॉट ले लिया होगा, ये लास्ट वाला भी ले लीजिए, एज द इम्पोर्टेंस से ग्रोथ तक ले लो। ये आपका पैसेज कंप्लीट। अब हम सीधा चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आपने, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और प्लीज़ यार इस वीडियो को अंत तक देखो, और आप बिना देखे जो है क्वेश्चन पूछने लग जाते हैं, ये बहुत ही गलत तरीका है पढ़ने का। पहले आप पूरी वीडियो देखो, फिर आप कोई प्रश्न करो। मैं बीच में से आंसर दे नहीं पाता हूँ ढंग से, मैं समझ ही नहीं पाता कि आप कैसे वो प्रश्न पूछ रहे हैं, जबकि मैंने हर चीज़ वीडियो में बताई है, फिर भी मैं सबके आंसर देता हूँ। तो प्लीज़ यार इतना कोशिश करना कि इसको, ये आपकी भलाई के लिए, अब केवल 15-20 दिन बचे हैं एग्ज़ाम के, ठीक है। अगर मई में भी लग गई तो ज़्यादा दिन नहीं है। तो ये पढ़ लो और इसको अच्छा रेस्पॉन्स दो। मैं ये नहीं बोल रहा मेरी वीडियो देखो, किसी की भी देखो यार, लेकिन पढ़ाई में ध्यान दो, फालतू की चीज़ों में ध्यान मत दो। तो हम स्टार्ट करते हैं अब क्वेश्चन नंबर 91। देखो ये ऐसे प्रश्न नहीं पूछते, मैं बताता हूँ क्यों नहीं पूछते, क्योंकि पहले ही आपके पास तो कोटा कम है, आपकी बार इंग्लिश का सेक्शन कम हो गया उनके पास, तो कितने क्वेश्चन पूछेंगे, किस किस तरीके के पूछेंगे। तो यार इनका चांस बहुत कम है, ये जो अरेंजमेंट वाले प्रश्न आते हैं इनका चांस बहुत कम है। तो आप चाहो तो इसकी प्रैक्टिस बहुत कम करके जाओ, क्योंकि बहुत कम चांस है ये शायद ही आएंगे, मेरे हिसाब से तो नहीं आएंगे, क्योंकि इनमें क्या होता है पेयर में क्वेश्चन आते हैं, अब आप बोलोगे पैसेज में भी आते हैं, पैसेज तो क्या है उनका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है, तो वो उसको पूछे बिना तो नहीं रहेंगे। इसलिए मैंने बोला कि पैसेज तो आपको ढंग से करके जाना है, ये आपको आप स्किप कर सकते हो। तो हम अब नेक्स्ट वाला पार्ट है उस पर आते हैं। ये तो भाई एक और पैसेज के अलावा जो उनका सबसे फेवरेट पार्ट है ना, IBPS का सबसे फेवरेट पार्ट क्या है पैसेज के अलावा आपको पता है? एरर करेक्शन के क्वेश्चन, वो तो उनको भाई बहुत प्यारे हैं। तो एरर करेक्शन के जितने भी क्वेश्चन हैं आपको बहुत अच्छे से करके जाना है। मैंने अभी अभी आपको नाइन्टी सिक्स्थ क्वेश्चन पूछा था वीडियो के शुरू में, तो वापस मैं इसका आंसर बताऊंगा अब। तो मैंने आपसे पूछा था, as the minister was very intelligent and hard working, the king appointed him as the chief adviser. तो इसका उत्तर क्या होगा, कौन सा पार्ट इसका गलत है? तो नाइन्टी सिक्स में आप देखोगे ना, तो इसका पार्ट कौन सा गलत है, डी वाला पोर्शन गलत है। और इसमें ये एज नहीं आएगा, ये यहाँ से रिमूव होगा, गलत है ये, इसको हटा दो एज को, ठीक है। अब ये सही है, the king appointed him his chief adviser, as नहीं आएगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, नाइन्टी सेवन्थ पे। द कॉमेडियन, आपको दिख रहा है question, the comedian enthralled everybody with his quick witty as he had chosen just the right topic to warm up the crowd. ये डी क्राउड है, ठीक है। तो अब आप इसमें बताइए कि कौन सा ऑप्शन, मतलब किस भाग में एरर है, और अगर नहीं है तो ई उत्तर आएगा इसका। तो आप सोचिए, पाँच सेकंड सोचिए और फिर इसका आंसर दीजिए। कमेंट सेक्शन में यार इनका आंसर देते चलो, ताकि मुझे भी आइडिया लगे कि आप किस तरह जो है, किस तरह की नॉलेज रखते हैं इसमें और किस तरह के मुझे वीडियोस आगे बनाने हैं। <clears throat> तो इसका उत्तर मैं बता देता हूँ, आपने अब तक देख लिया होगा। इसमें जो आपको दिख रहा है ये विटी शब्द, ये गलत है, यहाँ विटी नहीं आएगा, यहाँ विटी की जगह आएगा wit, W I T, wit, only wit आएगा, विटी नहीं आएगा। तो इसका उत्तर हो जाएगा विट। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको रट भी लेना आप एक तरह से, हो सकता है इसी में से आपको कोई एक प्रश्न मिल जाए, ऐसा ही करती है IBPS. आप आप ये सोचिए, हर बार नए प्रश्न नहीं बनाए जा सकते, तो वो पुराने जो पेपर होते हैं ना उनमें से प्रश्न उठा लेते हैं। तो मैं जो सबसे इंपॉर्टेंट मुझे लगा पेपर, मैं वो ही करा रहा हूँ आपको। तो प्लीज़ इनको सबको कर जाना, हो सकता है आपकी किस्मत अच्छी हो, इसमें से क्वेश्चन मिल जाए आपको। तो अब हम देखते हैं question number 98। An old tiger, an old tiger living in the forest was not strong enough to hunt animals and starved for much days. तो इसमें तो सीधा सीधा दिख रहा है यार, डेज के आगे है ना, डेज क्या होता है, फिक्स होते हैं, एक दो तीन, उसके आगे मच नहीं लगा सकते। मच तो ऐसा होता है जैसे कोई ऐसी क्वांटिटी जिसे हम गिन नहीं सकते, जैसे आ, मैंने बहुत मैंने खाना, जैसे कोई फूड है तो वी हैव मच फूड या मच क्वांटिटी ऑफ फूड ऐसे लिख सकते हैं हम। वी हैव मैनी नहीं लिख सकते क्योंकि खाने को आप गिन नहीं सकते। तो इसी तरह जो चीज़ें गिनी जा सकती है ना, वहाँ पे मच नहीं आता, वहाँ पे हमेशा क्या आता है, मैनी आता है। तो ये मच की जगह मैनी आ जाएगा, ठीक है। तो नाइन्टी एट्थ में डी ऑप्शन होगा, यहाँ पे अब एरर है आपकी। अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 99 पे। तो क्वेश्चन नंबर 99 क्या बोल रहा है भाई? क्वेश्चन नंबर 99 बोल रहा है since sorry the body was almost asleep when a ball fell across the garden, ठीक है, and hit on the floor. ये फाइल्स नहीं होगा, या फ्लाई होगा, एफ एल आई होगा, एफ एल आई, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना एफ एल आई लिख लेना, E S, F L I E S होगा ये। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखो ये सेंटेंस पास्ट टेंस में है तो ये प्रेजेंट टेंस में थोड़ी आ जाएगा, यहाँ पे फ्लू होगा, तो क्या आ जाएगा यहाँ पे आंसर क्या होगा, फ्लू होना चाहिए। तो कौन से पार्ट में एरर है इसके, तो इसके सी पार्ट में एरर है, ये फ्लाइज की जगह फ्लू आएगा। तो ये मैंने बता दिया आपको नाइन्टी नाइन्थ वाला क्वेश्चन। अब हम चलते हैं हंड्रेड हंड्रेड क्वेश्चन पे। तो सौवां प्रश्न, सौवां प्रश्न क्या बोल रहा है, Since the lion was very illness, all the other animals in the forest gave the lion a lot of medicine. सीधा सीधा दिख रहा है इलनेस क्या होती है भाई, बीमारी। Since the lion was very ill, ill आएगा ना, बीमार था, बीमारी थोड़ी थी, बीमार था, लॉयन बीमार था, तो सीधा सीधा उसका उत्तर आ जाएगा बी ऑप्शन, ठीक है। अब हम चलते हैं 101 पे। देखो इन प्रश्नों में क्या करना है आपको, इन प्रश्नों में बताना है कि जो बोल्ड, जो बोल्ड कर रखा है ना, क्या ये सही है, और अगर ये सही नहीं है, अगर ये सही है तो आपको ई उत्तर लगाना है, अगर सही नहीं है तो कौन सा इसकी जगह सेंटेंस आ सकता है, कौन से शब्दों का प्रयोग कर सकते हैं हम नीचे, कौन सा आ, कौन सा आपको ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं इसको सही बनाने के लिए सेंटेंस को। तो ये आप समझ गए होंगे। तो इसमें आप देखो फाइंडिंग हिमसेल्फ, आपको दिख रहा है question, finding himself in financial difficulty, finding himself in financial difficulty he came forward me for help and advice. देखो अगर आप इंग्लिश न्यूज़पेपर पढ़ते हैं ना तो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएंगी चीज़ें। He came forward me, he came forward me कैसे आ सकते हैं, मी तो आ ही नहीं सकता ना, तो फिर इसका क्या उत्तर होना चाहिए, ही केम टू मी आता है, ठीक है। तो यहाँ केम टू सही शब्द है, अगर यहाँ पे मी हटा दोगे ना आप तो ये सही सेंटेंस है, he came forward for help and advice, तो ये मी शब्द गलत है, लेकिन हमें इनमें से ही नीचे यूज़ करना है, तो इनमें से सबसे इसमें जो उत्तर सही होगा वो होगा C, came to, he came to me for help and advice. चलो 102 पे चलते हैं जो इधर है।
अब देखो क्या पूछ रहा है, Deepak having been over 18 years of age is entitled to vote. ठीक है, अब इसका अगर आप सही उत्तर बता दो ना तो मैं समझ जाऊंगा कि आपकी अंग्रेजी अच्छी है। ये बहुत ही अच्छा प्रश्न है। ठीक है, एक सौ वन जीरो टू वाला क्वेश्चन दिख रहा है आपको, ये जो मैंने हाईलाइट किया है कि Deepak having been over 18 years of age is entitled to vote. तो मैं आपको सीधा उत्तर बता देता हूँ, नहीं तो वीडियो बहुत लंबी होती जाएगी, रुकेंगे तो इतना। तो इसका उत्तर हो जाएगा ई ऑप्शन। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं एक सौ तीन, एक सौ तीनवें प्रश्न पे। The magazine, the magazine that we subscribe to is publish monthly, मैंने आपको पूछा भी था, तो इसका उत्तर भी हो जाएगा ई, ये भी पूरा सही है। ठीक है, अब हम आगे चलते हैं 104 पे। ये जो मैं प्रश्न करा रहा हूँ इसी तरह के प्रश्न आते हैं, तो इनको ध्यान से देखिएगा। तो among of his many good qualities that I remember is his honesty. तो भाई मैनी गुड क्वालिटीज़, यहाँ पे एरर का अमंग ऑफ हिज में इसकी जगह अमंग ऑफ हिज कैसे आ सकती है, इसमें अटपटा देखो यहाँ पे अटपटा लग ही रहा है, अमंग ऑफ हिज तो सुनने में अटपटा लग रहा है, तो यहाँ पे कौन सा उत्तर आएगा इसमें, तो यहाँ पे आपका हो जाएगा वन ऑफ हिज. उसकी बहुत सारी आदतों में से एक आदत ईमानदारी मुझे बेहद पसंद है। ठीक है, ये इस, इसका मैंने हिंदी अर्थ कर दिया, तो आप हिंदी अर्थ करके भी अगर निकालोगे ना तो आपको उत्तर मिल जाएंगे। अब देखो many of the other clients, क्या देखो क्या बोल रहा है, many of the other clients have deposit of his foreign bank. देखो ये ठीक है, अब यहाँ हैव डिपॉजिट ऑफ, इसकी जगह क्या आना चाहिए। अब भाई अगर आप कहीं भी डिपॉजिट करेंगे तो ऑफ नहीं लगा सकते ना, इन लगाएंगे। किस कहीं भी डिपॉजिट करते हैं तो डिपॉजिट इन द बैंक होता है ना, तो इन आना चाहिए ना, ऑफ नहीं आ सकता। तो ये आप देखोगे ऑफ यहाँ पे गलत हो जाएगा। तो आपने 105 का देख लिया उत्तर, ऑफ की जगह इन आ जाएगा। अब 106 से 110 देख लेते हैं किस तरह के प्रश्न है। ठीक है, अब इसमें फिल इन द ब्लैंक्स है, ये क्वेश्चंस भी आ ही जाते हैं तो इनकी भी हम प्रैक्टिस करके ही चलते हैं। देखो क्या पूछ रहे हैं क्वेश्चन, मिस्टर श्रीनिवासन इज क्या set to become chairman of the group following the retirement of his father. तो देखो ये, ये है ना, ये सब चीज़ें तो आपको रूल्स पढ़ के भी आपको समझ में नहीं आ सकती। ये सब चीज़ें आएंगी जितना आप इंग्लिश पढ़ोगे, न्यूज़पेपर पढ़ोगे, बुक्स पढ़ोगे, तब आपको ये सब चीज़ें, जैसे मैंने बहुत सारी इंग्लिश किताबों में सेट वर्ड को पढ़ा है तो मुझे पता है सेट टू वर्ड एक साथ आता है, सेट टू बिकम बहुत जगह पढ़ा है मैंने न्यूज़पेपर में, इसलिए मुझे सीधा सीधा आइडिया लग गया भाई सेट टू इसमें आएगा। तो ये आपको है ना थोड़ा सा प्रैक्टिस करने के बाद ही आएगा। इसमें आप रूल्स वगैरह कितने ही पढ़ लो आप भूल जाओगे वहाँ पे जाके, थोड़ा इंग्लिश की अखबार वगैरह पढ़ने की प्रैक्टिस करा करो। तो 107 में क्या आएगा, 107 में देखो टू योर एरर, उसके बाद आएगा Cognizant has been delayed by week. तो यार अब अगर हम पहला ऑप्शन देखें अकॉर्डिंग टू योर एरर, देखो सुनने में कितना अजीब लग रहा है, अकॉर्डिंग तुम आपकी एरर के अनुसार, तो एरर के अनुसार थोड़ी कुछ काम होता है ना। डली टू योर एरर, ये तो वैसे ही गलत है, डली के साथ टू तो लग ही नहीं रहा। एडेड टू योर एरर बिल्कुल गलत है, एडमिटिंग टू योर एरर बिल्कुल गलत है, कोई यह सेंस ही नहीं बन रहा। यहाँ पे सबसे सही सेंस इसी का बन रहा है, वो है owing to your error the entire Cognizant has been delayed by a week. तो इसमें सही उत्तर हो जाएगा सी। आप इसको यहाँ डालोगे ना ओविंग और यहाँ पे एंटायर, आपको पढ़ने में सही लग जाएगा कि हाँ यही सही है, पढ़ने में आपको अच्छा लगेगा। आप इन सब चीज़ों को डाल के देखो आपको पढ़ने में बड़ा अजीब सा लगेगा। तो इस तरह भी आप पता लगा सकते हो कि किसका उत्तर क्या है। अब 108वां प्रश्न देख लेते हैं हम। 108वें में क्या है, ऑन अकाउंट ऑफ दी, ठीक है, in sales and software firm has achieved an 8% और डैश इन नेट प्रॉफिट, ठीक है। तो 108 में क्या उत्तर आएगा आपका, इसमें आएगा on the account of the increase, ठीक है, on the account of increase in sales the software firm has achieved an 8% rise in net profit. तो 108 में क्या आ जाएगा, बी ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। अब हम आ जाते हैं 109 पे। We are proud to say that today, अब यहाँ पे क्या क्या आएगा, dash 26% of our total accounts are dash by women and senior citizen. तो इसमें आप सोचो एक मिनट, तो जब भी हम इस तरह के फिगर्स या फैक्ट्स की बात करते हैं ना, तो यहाँ पे अराउंड शब्द का यूज़ आता है, ठीक है, लगभग। हम बिल्कुल किसी, अगर आप परसेंटेज की बात करो तो क्या आप फिक्स हो सकते हो क्या, आप हर चीज़ को काउंट थोड़ी कर सकते हो, हो सकता है उसमें माइन्यूट सा चेंज हो जाए, तो हम क्या शब्द यूज़ करते हैं, अराउंड शब्द यूज़ करते हैं, इसलिए यहाँ पे अराउंड आएगा और यहाँ पे ऑपरेटेड आएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं 1010 की। वन जीरो टेन, वन वन टेन क्या बोल रहे हैं, सॉरी, तो 1110 बोल रहा है the company has special training to employees on the, uh, on dash to trade online. तो इसमें आपको क्या उत्तर सही लग रहा है भाई, अगर कंपनी कुछ भी क्या देती है तो प्रोवाइड कराती है, तो यहाँ पे ऑफर भी आ सकता है, ठीक है, आप यहाँ पे कंफ्यूज हो सकते हो कि ऑफर भी आ सकता है, लेकिन इसमें ज़्यादा सही लग रहा है प्रोवाइड और how, on how to trade online. Course to trade online तो समझ में नहीं आ रहा कुछ, ये तो वर्ड सही नहीं बैठ रहा, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन रहेगा E, how to trade online. अब हम आते हैं क्वेश्चन नंबर 111 पे, यहाँ पे पूरा हो गया।
देखो क्वेश्चन नंबर वन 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 में क्या है, इसमें पूछ रहा है कि पैसेज दे रखा है और यहाँ पे इस पैसेज में बहुत सारे जो है ब्लैंक ऑप्शंस, रिक्त स्थान बोलते हैं ना जिसको, तो उन ब्लैंक्स को भरना है हमें। फिल इन द ब्लैंक्स का क्वेश्चन है। तो इस तरह के प्रश्न नहीं आएंगे, इसलिए मैं इनको कराऊंगा भी नहीं। आपको वही मैंने कराया जो जिस तरह के प्रश्न आते हैं, इस तरह के नहीं आएंगे, क्योंकि इनमें क्या होता है कि बहुत सारे प्रश्न एक साथ आते हैं, पाँच छः प्रश्न आएंगे। अब क्वेश्चन हमारे तो टोटल एट है और उनको इस तरह बनाना है कि सबको वो कंसिडर कर ले। तो यार ये मैंने बता दिया आपको इंग्लिश का। तो यार इसको प्लीज़ इसको आप जो है ज़्यादा से ज़्यादा इसको फोकस करो जो मैंने पार्ट्स बताए आपको, और वीडियो को यार पूरा देखा करो ताकि आपको सही नॉलेज मिल सके। अगर आप आधी अधूरी वीडियो छोड़ के जाओगे तो फिर मैं गारंटी नहीं ले सकता कि आप इसको पास कर पाओगे एग्जाम को। आप इस वीडियो को पूरा देखो, समझो मैं क्या बता रहा हूँ, आपका हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन करा के मानूंगा। लेकिन अगर आप आधी वीडियो देख के जा रहे हो या फिर कुछ एक पार्ट दो दो मिनट देख के जा रहे हो ना, तो फिर मेरा भी मोटिवेशन नहीं रहेगा बनाने का, क्योंकि मुझे इन, इन सब को बनाने में बहुत समय जो है मेरा जाता है इनमें। तो वो कोई भी जो है फ्री में कुछ काम नहीं करना चाहता, आपको पता है अगर आप नहीं देखोगे तो फिर मेरा भी कोई मतलब नहीं रहेगा बनाने का। तो इसलिए यार इनको, इनको पूरा अच्छे से देखा करो, चाहे दस ही लोग देखो लेकिन ढंग से देखो, आधे दूर देख के जाने का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो चलिए यार इसी के साथ मैं अब नेक्स्ट वीडियो लेके आऊँगा, इंग्लिश की भी स्टार्ट कर सकता हूँ या फिर मैं जीके की एक वीडियो लेके आऊँगा, ठीक है। तो यार इसके साथ ही वीडियो समाप्त करता हूँ। आपकी रात्रि शुभ रहे। जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान। बाय।